Hello everyone, welcome to Yes Academy. आज इस वीडियो में पर्यावरण से रिलेटेड तीस महत्वपूर्ण प्रश्न के बारे में जानेंगे जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही महत्वपूर्ण है। यदि आप लोग किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं और उस एग्जाम में पर्यावरण पूछा जा रहा है तो एक क्वेश्चन आपके एग्जाम की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। आप लोग वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आप लोग चैनल पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, क्योंकि जब भी लेटेस्ट वीडियो अपलोड होगी तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा, वीडियो को आप लोग जल्दी से देख पाएंगे। और आप लोग से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिए। आप लोग जिस भी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से जुड़े हैं इस वीडियो को ज़्यादा शेयर कीजिए, क्योंकि और लोग चैनल से जुड़ सकें, अपनी एग्जाम की तैयारी को अच्छे से आगे बढ़ा सकें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। इसमें बहुत सारे डिटेलिंग की बात करेंगे। तो पहला क्वेश्चन है, लवण जो जल का अवशोषण करता है क्या कहलाता है? क्या कहलाता है? हाइग्रोस्कोपिक लवण कहलाता है। आप लोग याद रखना है, लवण जो जल का अवशोषण करता है वह हाइग्रोस्कोपिक लवण कहलाता है। डिटेलिंग में नहीं जाने वाले, तो कहीं फटाफट करने वाले हैं, आप लोग का रिवीजन होगा। डिटेल आप लोग को देखना है तो आप लोग स्क्रीनशॉट ले लीजिए या इस वीडियो को रोक लीजिए, फिर उसका डिटेल पढ़ लीजिए, पूरी व्याख्या क्या होता है, तो आप लोग उसको जान जाएंगे कि, कि हाइग्रोस्कोपिक लवण क्या होता है। डिटेल में बात नहीं करने वाले क्योंकि डिटेल में बहुत ज़्यादा पहली वाले वीडियो में जान चुके हैं, जो आप लोग की सीरीज चल रही थी उसमें बहुत कुछ जान चुके हैं Environment के बारे में। जो लोग वीडियो डेली देखे होंगे तो उसको पता चल गया होगा सीरीज में क्या चल रही थी, पूरा डिटेल में पढ़ रहे थे। ये एमसीक्यू टाइप में नहीं है, वन लाइनर क्वेश्चन होंगे जो डिटेल भी है, डिटेल आप लोगों के लिए है और क्वेश्चन आंसर आप लोगों के रिवीजन के लिए है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पारिस्थितिकी तंत्र एवं प्राकृतिक अधि-, अधिवासों का संरक्षण तथा उनके प्राकृतिक वातावरण में प्रजातियों का जीवनक्षम जनसंख्या का रख रखाव एक प्रतिपाद्य के लिए प्रयुक्त है। प्रयुक्त पद है क्या है? अपस्थानीय संरक्षण। पर्यावरण में बहुत सारे क्वेश्चन जो होते हैं जो बहुत लोग नहीं सुने होते हैं, अपस्थानीय संरक्षण होता है, आप लोग का राइट आंसर होगा। अपस्थानीय संरक्षण क्या होता है आप लोग को नहीं पता है, जो लोग वीडियो देखे होंगे तो उनको पता हो गया होगा, जो सीरीज देख रहे थे। जो लोग नहीं देखे तो आप लोग व्याख्या यहाँ पे डिटेलिंग पढ़ सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड है, समुद्री कच्छपों को जीवन जीवंत जीवाश्म कहा जाता है क्योंकि 150 मिलियन वर्षों से अधिक समय से पृथ्वी में उपस्थित हैं। भारतीय उपमहाद्वीपों के जल भागों में पाए जाने वाले पांच प्रजातियों के संबंधी कच्छप में सबसे अधिक संख्या किसकी है? अलिवे रिडले की है। किसकी है? अलिवे रिडले की। ये कहाँ पाए जाते हैं आप लोग डिटेलिंग जरूर पढ़ते जाइए, इससे आप लोगों को पता चलेगा कि डिटेलिंग क्या होती है। जो पढ़े तो उन लोगों को तो आसानी से बन जाएगा क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है, विश्व उष्मायन के लिए एक कारक है।
विश्व उष्मान के लिए कारक क्या है? वाहनों से निकली गैस, वाहनों के निकली गैस, जिसको अपन ग्लोबल वार्मिंग के नाम से भी जाने जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर फाइव है, धातुमय प्रस्तर किसे कहा जाता है? किसे कहा जाता है? अयस्क को कहा जाता है धातुमय प्रस्तर, आप लोग को याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर सिक्स है, पेड़ पौधे प्रदूषण को घटाते हैं क्योंकि वे अवशोषण करते हैं। किसका? सी ओ टू यानी कार्बन डाइऑक्साइड का अवशोषण करते हैं, आप लोग को ध्यान रखना है। और पौधे क्या करते हैं? ओ टू यानी ऑक्सीजन का विसर्जन करते हैं, आप लोग को ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भूकंप किससे मापा जाता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ये रिएक्टर पैमाने से मापा जाता है। किससे मापा जाता है? रिएक्टर पैमाने से भूकंप को मापा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर एट है, महासागरों में जल स्तर वृद्धि का कारण क्या है? ध्रुवीय प्रदेशों में बर्फ का पिघलना महासागरों में जल स्तर वृद्धि के कारण हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वातावरण में अत्यधिक हानिकारक सल्फर मिश्रित गैस कौन सी है? एस ओ टू यानी सल्फर डाइऑक्साइड है, आप लोग को याद रखना है। यदि आप लोग वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए तो वीडियो को आप लोग फटाफट लाइक कर दीजिए और जो लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर टेन है, वायु प्रदूषण को कम किया जा सकता है किसके द्वारा? वृक्षों के द्वारा। किसके द्वारा? वृक्षों के द्वारा कम किया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, कब मनाया जाता है? पांच जून को मनाया जाता है विश्व पर्यावरण दिवस। और सबसे पहली बार कब मनाया गया था? उन्नीस सौ बहत्तर से मनाया चालू हुआ था स्कॉटलैंड में जब आयोजित हुई थी प्रथम बैठक, आप लोग को ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, सूर्य के हानिकारक किरणों से पृथ्वी को कौन सा स्तर सुरक्षित रखता है? ये जो होता है ओजोन लेयर यानी ओजोन स्तर जो होता है वो सुरक्षित रखता है, आप लोगों को ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस जगह क्लोरो और फन्ना सूचित करता है? पेड़ पौधों के जंतुओं को, पेड़ पौधों और जंतुओं को सूचित करता, आप लोग को याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पारिस्थितिकी तंत्र का उदाहरण क्या है? तालाब। पारिस्थितिकी तंत्र का उदाहरण क्या है? तालाब एक पारिस्थितिकी तंत्र का उदाहरण है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जंतु पेड़ पौधे सूक्ष्म जीव एक प्रस्तर में कौन सा जीवन कारक नहीं है? प्रस्तर एक जीवन कारक नहीं है, आप लोग क्या रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तो टोटल फिफ्टीन क्वेश्चन थे जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो आप लोग ये वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिए और जो लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।